नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए लगातार प्रयासरत हूं, जैसे कि आप सभी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों की काउंसलिंग में देरी क्यों हो रही है, इस बात को आप लगातार हमसे पूछ रहे हैं। अब 19 अप्रैल के बाद शुरू होगी नियोजित शिक्षकों का काउंसलिंग, जिन्होंने परीक्षा दिया है। पटना के बापू परीक्षा परिसर में ही काउंसलिंग होगी, इस बात से आप सभी पहले से अवगत हैं। एक लाख सत्तासी हजार से ज़्यादा शिक्षकों की होगी काउंसलिंग। काउंसलिंग के लिए रहेगा जिलावार काउंटर। ये बड़ी अपडेट आप सभी बार-बार पूछ रहे थे कि काउंसलिंग में किसको बुलाया जाएगा, तो यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया है कि जिला वाइज वहां पर काउंटर बनाया जाएगा। 15 अप्रैल तक काउंसलिंग की तिथि हो सकती है जारी। 15 अप्रैल तक आप सभी को ये मालूम हो जाएगा कि भाई काउंसलिंग किस तिथि से किस तिथि तक होगी और क्या सब लेकर के आपको जाना है, सब कुछ जो है वो आप सभी के बीच में आ जाएगा। आप all TET taiyari चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। 4 जून के बाद शुरू होगा स्कूल आवंटन। बड़ी अपडेट आप सभी लगातार हमसे पूछ भी रहे हैं कि विद्यालय का आवंटन कब होगा, तो जो नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा दिए हैं उनकी काउंसलिंग के उपरांत विद्यालय का आवंटन 4 जून के बाद किया जाएगा। शहरी क्षेत्र के सभी स्कूलों में पोस्टिंग होगी, ये बात के के पाठक जी ने पहले ही कह दिया है कि भाई शहरी क्षेत्र में सबसे पहले मैं पोस्टिंग करूंगा। जो नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा दिए हैं उनकी पोस्टिंग सबसे पहले मैं शहरी क्षेत्र में करूंगा, जिसकी तैयारी शिक्षा विभाग ने शहरी क्षेत्र में विद्यालय आवंटन की तैयारी चल रही है। आप सभी जानते हैं कि शहरी क्षेत्र में ज़्यादा सीट तो नहीं है, पर शिक्षा विभाग सबसे पहले प्राथमिकता शहरी क्षेत्र को देगी। शहरी क्षेत्र में जब शिक्षकों का विद्यालय आवंटन हो जाएगा उसके बाद ग्रामीण क्षेत्र में किया जाएगा। और इस बात से आप सभी पहले से ही अवगत हैं कि रैंडमली पोस्टिंग किया जाएगा, रैंडमाइजेशन के तरीके से नियोजित शिक्षकों का पोस्टिंग किया जाएगा जिन्होंने सक्षमता परीक्षा दिया है। सबसे महत्वपूर्ण अपडेट इसमें यह है कि योगदान की तिथि से राज्यकर्मी का दर्जा उनको दिया जाएगा। कई नियोजित शिक्षक हमें कह रहे थे कि राज्यकर्मी का दर्जा तो हमें मिल जाएगा, पर मैंने 10 साल 15 साल जो काम किया वो जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा। तो यहाँ पर शिक्षा विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि भाई जिस दिन से आप नए विद्यालय में योगदान करेंगे उसी दिन से आपको राज्यकर्मी का दर्जा जो है वो दिया जाएगा। ये बड़ी अपडेट, आप all TET taiyari चैनल के साथ बने रहिए। पल पल के अपडेट आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सौ धन्यवाद साथियों।